JAI SHRI KRISHNA. कैसे हैं आप सब लोग? हम आप सभी लोगों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करते हैं कि आप सभी लोग बहुत स्वस्थ रहें, मस्त रहें और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ें। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं शॉर्ट वीडियो, हम्म, और आज हम बताने वाले हैं आपका एक ऐसा राज जो हर किसी को नहीं पता है। हम्म, तो देखिए, यहाँ पर हमने ऑप्शंस दे दिए हैं और ऑप्शन में हॉर्सेस हैं, तो जो भी ऑप्शन नंबर आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर रहा हो, अच्छा लग रहा हो, आप आंखें बंद करके सुकून के साथ एक ऑप्शन चूज़ करिए और देखिए कि ऐसा कौन सा राज है, ऐसी कौन सी बात है आपकी जो हर किसी को नहीं पता है। ठीक है, तो I hope अभी तक आपने अपना नंबर चूज़ कर लिया होगा। ठीक है, चलिए, जय श्री कृष्णा। ऑप्शन नंबर वन, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। डियर, पाइल नंबर वन, आपने चूज़ किया है पाइल नंबर वन को, और आपका वो कौन सा राज है जो हर किसी को नहीं पता? बताएं पक्का? चलिए, आप दिल के बहुत साफ व्यक्ति हैं, बहुत साफ व्यक्ति हैं, साफ सुथरे। आप अपने मन में कभी भी किसी भी तरह की, किसी के लिए भी कोई ईर्ष्या, कोई घृणा, कोई नफरत नहीं रखते। आप हमेशा सबकी भलाई की, सबकी खुशियों की दुआ करते हैं। आज तक आपने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया, कभी भी नहीं। लोगों ने आपका बहुत दिल दुखाया है, बहुत मजाक उड़ाया है, लेकिन आप बहुत अच्छे से समझते हैं कि जो बात मुझे अपने लिए बुरी लगती है उस बात को मैं कभी किसी और के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकती, नहीं कर सकता। आप बहुत ही ज़्यादा समझदार और बहुत ही सुलझे हुए इंसान हैं। जब दिल टूटता है, जब हम बुरा बोलते हैं तो कितनी तकलीफ़ होती है, इस बात को आप बहुत अच्छे से जानते हैं और इसी वजह से आप कोशिश करते हैं कि कभी भी आपसे किसी और का दिल टूटे नहीं। आप कोशिश करते हैं कि आपकी वजह से कभी किसी को तकलीफ़ ना हो। और एक तरीके से ये राज की ही बात है, कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता आपके बारे में कि आप इतने अच्छे व्यक्ति हैं, आप इतने दिल के साफ व्यक्ति हैं।
कोई नहीं जानता। लोग आपकी खामियां हमेशा देखते हैं, जो बुराइयां हैं आप में, लेकिन कितनी अच्छाइयां हैं आप में ये आज तक किसी ने भी नहीं देखी। अगर एक बार कोई भी व्यक्ति आपकी खामियों को भूलकर आपकी जो खूबियां हैं अगर वो उन पर ध्यान देगा ना, तो वो ज़िंदगी में आपको कभी छोड़कर नहीं जा सकता, क्योंकि वाकई आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे इंसान हैं। तो ये है वो राज की बात। अब बताइए क्या ये सच है या फिर झूठ है? अपनी प्रतिक्रिया आप ज़रूर दीजिए, वो भी कमेंट बॉक्स में, ठीक है? हमें बहुत अच्छा लगेगा, जो भी है हमें बताना ज़रूर, ठीक है? जय श्री कृष्णा। अब बात करते हैं पाइल नंबर टू की। हम्म पाइल नंबर टू, वो कौन सा राज है आपका जो किसी को नहीं पता, या फिर पता भी है तो लोग कितना मानते हैं इस बात को, नहीं मानते? बताएं। सबसे पहले तो ये बताइए कि कैसे हैं आप? स्वस्थ हैं, मस्त हैं, लाइफ में आगे बढ़ रहे हैं? आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। तो चलिए आपका राज खोलते हैं। डियर पाइल नंबर टू, आपको झूठ बोलना बिल्कुल भी पसंद नहीं है और झूठ बोलने वाले लोगों से भी आपको सख्त नफरत है। आप झूठ बोलने वालों से कोसों दूर रहना पसंद करते हैं। आपको बिल्कुल अच्छा नहीं लगता जब कोई बटरिंग करता है, चापलूसी करता है, झूठी तारीफ़ें करता है, क्योंकि आप चाहते हैं कि अगर हम किसी को सच बताएंगे, अगर उसमें कुछ कमियां हैं, अगर हम अच्छे से सच बताकर उसे समझाएंगे तो उसे कहीं ना कहीं मोटिवेशन मिलेगा, उसे मोटिवेशन मिलेगा। झूठ बोलकर रास्ता भटकाने वाले इंसान नहीं हैं आप। सच कड़वा होता है, आप बोलने की भी दम रखते हैं और सुनने की भी दम रखते हैं, चाहे वो कितना भी कड़वा क्यों ना हो। तो इसीलिए आपकी खूबी है ये, एक तरीके से ये राज है आपका कि ना ही आपको झूठ बोलना पसंद है, ना ही झूठ बोलने वाले लोग पसंद है। आप सोचते हैं जो भी बात हो, अच्छी हो बुरी हो, वो सच होनी चाहिए, मेरे मुंह पर होनी चाहिए। मुझे बटरिंग करना बिल्कुल पसंद नहीं है और न मैं चाहता हूँ मुझसे इस चीज़ की उम्मीद रखे कि मैं कभी बटरिंग करूँगा या फिर मैं कभी बटरिंग करूँगी, ठीक है? तो ये है वो राज जो हर कोई नहीं जानता आपके बारे में। हम्म? अब चलिए आप हमें बताइए कि ये बात कितने परसेंट सही है, कितने परसेंट गलत है। वैसे तो झूठ बोलना, झूठ सुनना किसी को भी पसंद नहीं होता, लेकिन लोग बोलते बहुत हैं पर सुनना पसंद नहीं करते। लेकिन आप ऐसे इंसान हैं ना आपको बोलना पसंद है ना सुनना पसंद है, समझ रहे हैं?
आप जो भी है क्लियर बात करते हैं, मुंह पर बोलते हैं, मीठा बोलने वाले इंसान नहीं हैं, मीठा बोलकर छुरी चलाने वाले इंसान नहीं हैं, जहर घोलने वाले इंसान नहीं हैं। आप ऐसे इंसान हैं कि सीधी बात नो बकवास, साफ साफ बात करना पसंद है आपको, स्ट्रेट फॉरवर्ड हैं आप, ऐसे इंसान हैं आप। तो चलिए अपनी प्रतिक्रिया आप ज़रूर दीजिए कि ये बात आपसे कितने परसेंट मैच करती है, ठीक है, हमें बहुत अच्छा लगेगा। जय श्री कृष्णा। हम्म, ऑप्शन नंबर थ्री, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। आज हम लेकर आए हैं शॉर्ट रीडिंग, शॉर्ट वीडियो। तो वो कौन सा राज है जो आज तक आपने किसी को नहीं बताया? आपके अंदर एक राज छुपा हुआ है जो किसी को भी नहीं पता। शायद कुछ लोगों को पता हो सकता है, लेकिन हमें पता है। चलिए बताते हैं, बताएं। डियर पाइल नंबर थ्री, आप बहुत समय से किसी को मन ही मन में चाहते हो और बहुत ही चाहते हो, शायद वो आपका क्रश है, लेकिन आज तक आपने इस बात को उससे भी नहीं बताया कि आप उसे बहुत चाहते हो। उससे बात ना हो तो आपको बहुत बुरा फील होता है, उसे देखकर ही आपको बहुत सुकून मिलता है। बहुत समय से, बहुत समय से आप इस राज को अपने दिल में, अपने मन में ही छुपाए बैठे हो। आपने कभी शायद किसी को नहीं बताया कि आप उसे आत्मा से प्यार करते हो। कोई स्वार्थ नहीं है आपका उससे, कोई स्वार्थ नहीं है, लेकिन ये बिल्कुल अनकंडीशनल लव है। जैसे होता है ना कि किसी को देख कर ही सुकून मिल जाता है, किसी को देख कर ही बहुत खुशी मिल जाती है और ऐसा मन होता है कि काश वो सामने रहे, काश वो हमारे आस-पास रहे। हम्म? जब वो सामने आता है तो आपकी हो सकता है कि हार्ट बीट फास्ट हो जाती हो, क्योंकि किसी को इतने लंबे अरसे से चाहना और फिर उससे कुछ ना बताना, ये भी तो एक अलग लेवल का प्यार होता है। हो सकता है कि आपको लगता है कि ये वन साइडेड है, क्या पता वन साइडेड भी हो सकता है, लेकिन कमाल के व्यक्ति हैं आप। इतने समय से किसी को इतना चाहते हैं लेकिन आज तक आपने बताया भी नहीं। शायद आपका प्यार इस चीज़ का मोहताज नहीं है कि सामने वाला भी मुझसे प्यार करे तो ही मैं उससे प्यार करूं, है ना। आपका प्यार एक तरफा है शायद, और कहते हैं कि एक तरफा प्यार की ताकत ही कुछ और होती है, एक तरफा प्यार का मज़ा ही कुछ और होता है, जहाँ पर इस बात की गलतफहमी नहीं रहती कि वो मुझे चाहता होगा, नहीं चाहता है, मुझे चीट तो नहीं कर रही, मुझे चीट तो नहीं कर रहा। अपने आप में मस्त रहना, वो चाहे ना चाहे, हम तो चाहते हैं, बस इस बात की खुशी होती है। हम्म तो चलिए हमें बताइए कौन है वो, कौन है वो जिसे आप इतने समय से इतना प्यार करते हैं लेकिन आज तक आपने किसी को पता नहीं चलने दिया, कौन है ये? अब हमें कमेंट बॉक्स में बताना ज़रूर, ठीक है, कि आप किसे इतना ज़्यादा प्यार करते हैं कि आप उससे भी नहीं कह पाते हैं। शायद कहने की कोशिश की हो कभी, लेकिन हो सकता है कुछ भी इशू हो सकता है। अभी हमें एक दो लाइन का सॉन्ग याद आ रहा है, चलिए हम आपको सुना देते हैं। अक्सर हम अपनी रीडिंग्स में सॉन्ग सुनाते हैं जो हमारी लॉन्ग रीडिंग्स होती हैं, लेकिन पता नहीं अचानक से हमें आ, ऐसा फील हुआ कि हम आपको एक सॉन्ग सुनाएं, ठीक है। हम्म आपके पार्टनर के लिए। मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है। मेरा दिल भी कितना पागल है, ये प्यार तो तुमसे करता है। पर सामने जब तुम आते हो, पर सामने जब तुम आते हो, कुछ भी कहने से डरता है ओ मेरे साजन, हो मेरे साजन, साजन साजन मेरे साजन। हम्म तो ये फीलिंग्स हैं आपकी किसी और के लिए, कमेंट बॉक्स में हमें बताना ज़रूर, ठीक है, हमें बहुत अच्छा लगेगा। जो भी है, अगर मन हो तो आपका, ठीक है। जय श्री कृष्णा। हम्म ऑप्शन नंबर फोर। हम्म कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके ही चैनल spiritual love 1111 में। तो वो कौन सा राज है, वो कौन सा राज है जो शायद हर किसी को नहीं पता है आपके बारे में? बताएं हम पक्का? सोच लीजिए। हम्म आप कोई भी बात बहुत समय तक अपने अंदर छुपा कर नहीं रख सकते। अगर कोई राज की बात है और किसी ने आपसे कहा कि ये बात किसी से कहना मत, प्लीज़ किसी से कहना मत, तो आपको ना पेट में दर्द होने लगता है कि यार ऐसे कैसे इसने कसम दे दी और मेरी तो आदत में ही नहीं है ये, मैं तो बहुत समय तक कोई बात छुपा ही नहीं सकती, छुपा ही नहीं सकता। फिर आप बहुत समय तक कंट्रोल करते हैं कि नहीं बताना, नहीं बताना, नहीं बताना, लेकिन जितना आप कंट्रोल करते हैं वो कंट्रोल होता नहीं है। आपके दिल के जो सबसे करीब होता है, आप आज नहीं तो कल उससे वो बात कह ही देते हैं, बता ही देते हैं। मतलब कि कहते हैं कि आपके पेट में बात हजम नहीं होती। कोई भी बात हो, कैसी भी बात हो, आपका इंटेंशन बुरा नहीं होता। लाइक वो होते हैं ना कि चुगली उगली करने की आदत नहीं है आपकी, लेकिन बस आपको लगता है कि क्या कह दिया, मतलब आप अपने मन में कोई भी बात रख नहीं सकते। गुस्सा भी जब आपको आता है तो आप ऐसा नहीं कि हम्म वक्त आने पर बताएंगे, समय आने पर बताएंगे। आप ऐसे जहरीले व्यक्ति नहीं हैं। आपके अंदर ये है कि जो मुंह पर आया वो बोल दिया, मन में कुछ नहीं रखना। और फिर जब आप मन में गुस्सा नहीं रख सकते, अगर किसी के लिए प्यार आया तो वो आप मन में नहीं रख सकते, तो फिर ये तो किसी की बात हो गई, आप उसे अपने अंदर कैसे रख सकते हैं। फिर आपको लगता है कि यार बता देते हैं ना, बता देते हैं, कोई बात नहीं, मन हल्का हो जाएगा। तो आपकी यही आदत है कि आप बहुत इनोसेंट टाइप है, लाइक इंटेंशन बुरा नहीं होता कभी भी किसी के लिए आपका, लेकिन बस आपका मन करता है कि मुझे बात बतानी है उससे, मुझे बतानी है, और जब जब तक मैं बता नहीं दूंगी, बता नहीं दूंगा, मुझे चैन नहीं है। कहने का मतलब सिर्फ इतना ही है कि आप अपने मन में कोई भी राज, कोई भी बात बहुत समय तक नहीं रख सकते। तो ये है आपका वो राज। चलिए अब आप हमें कमेंट करके बताइए कि कितने परसेंट ये बात सच है या फिर झूठ है, और क्या पता कि ये रीडिंग आपसे मैच भी ना हुई हो। तो कोशिश करिए कि आप दूसरा ऑप्शन एक बार सुनकर देख लीजिए, अगर ये मैच नहीं हुई है तो, और अगर मैच हुई है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, हमें बहुत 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 अच्छा लगेगा। ठीक है, जय श्री कृष्णा। अच्छा, pile number five, pile number five, कैसे हैं आप? I hope आप बहुत स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। डियर, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल spiritual love 1111 में। डियर, वो कौन सा राज है, वो कौन सा राज है जो किसी को नहीं पता, और आज हम आपका ये राज बताने वाले हैं आपको। आपने पाइल नंबर फाइव चूज़ किया है, हम्म, बता दिए पक्का?
डियर, आप ऐसे इंसान हैं कि आपके दिल में एक नहीं कई राज छुपे हुए हैं और जो आज तक आपने किसी को नहीं बताया है और ना ही आप बताने वाले हो। मतलब कि आपके अंदर ना बहुत ज़्यादा ही गहराई है। आप जाने कितने राज दफन करके बैठे हैं अपने मन में और आप बताना भी नहीं चाहते किसी से और आगे आप बताएंगे भी नहीं। इसके कई रीज़न हो सकते हैं कि क्यों नहीं बताते आप कभी किसी को कोई भी बात। शायद आप किसी को उस लायक नहीं समझते, आप किसी पर ट्रस्ट नहीं करते, आपको लगता है कि अगर मैंने इस बात को बता दिया तो पता नहीं शायद सामने वाला मुझे ब्लैकमेल न करने लगे, है ना। एक तो ये भी होता है कि लोग अलर्ट हो जाते हैं। एक ये होता है कि बताने से भी क्या फ़ायदा जब लोग समझते ही नहीं हैं। बताने से भी क्या फ़ायदा जब लोग समझते ही नहीं हैं। और आपको लगता है कि आपको समझना मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन सा ही है, क्योंकि आज तक आपको जितने लोग मिले हैं वो आपको समझ नहीं पाए, उन्होंने आपको समझा नहीं है। आप जैसे हैं उन्होंने कभी आपको समझा नहीं है और इसी वजह से आपको लगता है कि हटाओ, छोड़ो, टाइम वेस्ट करने से कोई फ़ायदा नहीं है। दिल की बातें दिल में ही रहें तो ज़्यादा बेहतर है। कोई भी बात हो, आप अपने दिल की बात अपने दिल में ही रखना चाहते हैं और किसी से भी नहीं बताना चाहते हैं। और ऐसे एक दो नहीं कई राज हैं, कई बातें हैं जो आपके मन में हैं। अच्छा, पाइल नंबर फोर में ये सिचुएशन थी कि उनके मन में कोई बात नहीं रहती, लेकिन आपके मन में कोई बात नहीं, हज़ारों बात रह सकती हैं और आपके माथे पर शिकन भी नहीं आ सकती कि भाई मेरे अंदर कुछ चल रहा है। आप बिल्कुल नॉर्मल रहते हैं। आपसे अगर कोई कुछ बात कहता है, बताता है और कहता है कि आप इस बात को कभी किसी से कहना मत, तो आप बहुत ट्रस्टवर्दी हैं इस मामले में कि आप उस बात को अपने तक ही रखते हैं और कभी किसी से नहीं कहते हैं। इस वजह से कहीं ना कहीं लोग आप पर ट्रस्ट भी बहुत ज़्यादा करते हैं, क्योंकि आप किसी की भी बात इधर उधर नहीं करते हैं। जब आप अपने राज नहीं खोलते, इधर उधर नहीं करते, तो फिर दूसरों की बातें तो आप कहीं ना कहीं रख ही लेते हैं मन में। तो इस वजह से भी लोग आप पर बहुत ज़्यादा ट्रस्ट करते हैं, आपको बहुत प्यार करते हैं, क्योंकि आप कभी भी इधर उधर की बात करके या फिर उनकी बात इधर उधर करके लड़ाई झगड़े नहीं करवाते हैं। बहुत अंडरस्टैंडिंग पर्सन हैं आप। तो ये है आपका वो राज़ कि आपने अपने दिल में कई राज दफन करके रखे हुए हैं और आप उस राज को राज ही रहने देंगे, किसी को बताना भी नहीं चाहते। तो बताइए ये बात सच है या फिर झूठ? कितने परसेंट सच है, कितने परसेंट झूठ? हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, हमें बहुत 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 अच्छा लगेगा। ठीक है, आई होप आप समझ गए होंगे। जय श्री कृष्णा। अपना ख्याल रखिए, अपने अपनों का ख्याल रखिए। कौन क्या कहता है इस बारे में कभी भी मत सोचिए, क्योंकि डियर एक बात बताएं, लोगों का काम कहना ही होता है, वो पूरी ज़िंदगी कहेंगे और आपको लोगों की नहीं सिर्फ अपनी परवाह करनी है, अपनी खुशियों की परवाह करनी है। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, आपका मन कहता हो, आपकी आत्मा कहती हो, तो आप इस चैनल को लाइक करके, शेयर करके, सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट कर सकते हैं। ठीक है, जय श्री कृष्णा। आप सभी के हृदय में बैठे परमात्मा को हमारा सादर प्रणाम। ओम मणि पद्मे हम, ओम साई राम।